आए बड़ी बेसमरी से आप लोग जिनके इंतजार में बैठें मैं उनको आमंत्रित करूँगा लेकिन जिन्होंने इस कारिक्रम को सजाया है सभी कभियों को चुन-चुन के आमंत्रित किया है मैं स्रिकांत भाई का धन्यबाद दू कि विधायक जी का धन्यबाद दू हमारे लिए तो दोनों बड़े एक बार विधायक जी कादेमिस मूचा गया भाई साब गंगा बड़ी है कि जमुना तो उसने का हमारे लिए तो दोनों बड़े हैं मैं उसको बुलाना चाह रहा एक सुरोता डंडा लेकर के इधर से उधर से उधर से उधर टाहल दे हमने का भाई साथ बैट जाए बोला नहीं आप पढ़िए आप तो हमारे महमान हैं हम तो उसको ढूड़ रहे जिसने तुमको यहां बुलाया तो हमें कैसे रचनाकार को ऐसे स्रेश्ट ब्यंग कार को आमन्तित करूँ जो आपके जनपत के गवरों है पूरे देश में जिनके ब्यंग बड़े मन से बड़े प्यार के साथ सुने जाते हैं बड़े भाई स्रीकांद सिंग जी मैं चार पंक्तियां डंडा लखनवी के उनके सम्मान में पढ़ता हूँ ब्यंग की पंक्तिया अगर आप तक पहुच जाएं तो अपने इस चहेते रचनाकार के सम्मान में जोरदार तालियों का महस्तो करना भाई स्रीकांद सिंगी को माई प्यामंतित करना कि उमीदों के हम सारे समंदर तैर आए है उमीदों के हम सारे समंदर तैर आए है अभी तक जो भी आए है वो सारे गए राए है औभगाओ मत अगर कमरे में दाखिल हो गई कुतिया बड़ी मुश्किल से मेरे घर जनाने पर आए है एक बार जोरदार तालियां वह स्रीकांद सिंगी माई मेरे भी सम्मान में एक बार तालियां बजा देजिए आपने तालियां बजाई अच्छी लगी लेकिन मजा नहीं आया एक बार आइसी बजा दो कि मजा आ जाए अच्छा ये मज़ा बहुत आटोमेटिक है ये अच्छा नहीं होता है ये आता है कुछी देर में चला जाता है फिर मन करता है का फिर आए इसकी ये आटोमेटिक गत्वदी बड़ी खराब है और इस मज़ा के चक्कर में पता नहीं लोग क्या से क्या करते चले जाते हैं और हम यही दिए समझ पाते हैं कि मज़े की चक्कर में लोग क्या क्या कर लेंगे कुछ तो मज़े की चक्कर में जेल में उनका तो जिक्र मैं नहीं करूँगा लेकिन हमको एक बार मद प्रदेश के कब संभेल में दिगबजे सिंग मिल गए हमने उन से पूछा हमने का इस उमर में शादी का है कर ले बोले मज़ा नहीं आ रहा था अच्छा मैंने जब उनका जबाद सुना कभी बड़ा संभेदंशील होता है मैं अपने देश के प्रधान मंत्री से भी मिला मैंने का जब इनको मज़ा में शादी इस उमर में कर ली तो सवाल तो इनसे भी जायज बनता है तो मैंने उनसे पूछा कि आपने शादी कर ली और फिर छोड़ दिया बोले मज़ा नहीं आ रहा था हमने फिर पापस आए दिग्गी रजा की बस फिर पापस आए मैंने का आपकी पार्टी का एक छोड़ा एक दम गोरा देश की चीफ गती पर बैठने के सपने देख रहा है अरे उसकी भी शादी करा दो दिग्बिजे सिंग बोले उसको बिना शादी एक मज़ा रहा इस्थितियां जब ऐसे बन जाती है तब मज़े के चक्करम लोग कहां तब तक प्रदेश में सरकार बदली प्रदेश की सरकार में बदलते ही दो जगे पर बहुत अटेक हुआ एक तो आइंटी रोमियों और दूसरा जिन लोगों को मीट भीट खाने की लब थी उनको बड़ा मुश्किल कर सामना करना पड़ा हमारे साथ एक कभी सम्मेल में लखनों में विकास बोखल गए तो एक दुकान के सामने एक दम रुख गए तो मैंने इसे पूछ लिया मैंने का जब तु शाका हा रिये तु तो खाता ही नहीं का है रुखा खड़ा है बोले ले इस दुकान की खुश्बू मजा रहा इस्थितियां इतनी पलचाती इसलिए हम मज़े के चक्कर में बिल्कुल पढ़ना ये नहीं चाहते हम चाहते हैं एक बार तालियां ऐसी बजादो की आनंद आ जाए आपके आनंद की तालियों का आनंद ठिक ठिक करता रहेगा तो कविता की धारा भी प्रवाइद होती रहेगी बहुत अच्छा आप लोगोंने सुना कुछ विशेज हुए नहीं गये हैं जिन पर सुनाया नहीं गया है और में वहाँ पर थोड़ी सी बाचित करने के कोशिस करूगा क्योंकि मैं व्यंग कार हूं और लगे कि मैंने अपने व्यंग के धर्म को निभाने की कोशिस की मत्वाइद तो मुझे अशीरबात दीजिए गाँ देखिए सरकार बनी मैंने जहां से खिक किया था वहीं शुरू करता हूं और अइंटी रोमियों दल चला इसकॉट चला तो वाई साब आपको कुछ बाते हैं इसी होती जो पता नहीं चलती हैं हम लोड़के लाते हैं उनको तो यह एक लड़की ने SMS सीधे योगी को कर दिया उसने SMS में लिखा कि मेरी स्कूल की पढ़ाई बंद जैसे ही उन्होंने देखा मुक्य मंतरनी स्कूल की पढ़ाई बंद तुरंट उस लड़कीं को बुला दिया बुला पढ़ाई क्यों बंद बुले पढ़ाई इसलिए एंगेठें के स्कूल हमारा पांच सो दूर के और वे जान नहीं सकते तो उंहें क्या इस्कूल करें आरखनें रिएकिन जाने देवस्थां पह Also की बइसते हैं लेकिन हमारे पास पैसे नहीं माता-पिता बहुत तो योगीने का अभी तक जाती कैसे थी जाने क्या जरूरत थी इस्कूल के टाइम पर चार-पांच मोटोसाइकल घर के बार खड़ी मिलती थी बैट लेते तो चले आते थे बापस भी छोड़ जाते थे कभी-कभी तो यह जित होती थी हम बिठाएंगे तू बिठाएगा अब तुम्हारे इस आइंटी रोमियों की कारण हमारी पढ़ाई पंद हो गई है अच्छा तुरूं सरकार फिर एक्शन नाई बोले उन लड़को उनको भी तलब कर लिया गया लड़की ने नाम भी बता दिये जब उनको भी तलब कर लिया गया तो उनसे पूछा गया तो इस लड़की को रोज मोटरसाइकल पिठाकर स्कूल छोड़ता है उसको छोड़ते हैं उसको छोड़ाते हैं इसको ताक हमारे मोहले की लड़की पढ़ लेकर कुछ नाम रोशन करें भाई साथ देश-प्रदेश के मुख्यमंत्री कुछ जवाब नहीं सुझा प्रेस कांफेंस पुलाई और प्रेस कांफेंस में बयान दिया सेवा भाव से अगर कोई किसी लड़की के साथ जाए तो उसे गिरफतार मत खाए तो जब यह एक बात और बता दें आपको जब यह आंती रोमियों चला तो रोमियों ने एक मीटिंग बुलाई उस मीटिंग में मज इतनी बड़ी थी कि इसमें बुढ़े तक शामिल हो गए कुछ तो उसमें शामिल होते होते जेल की हवा खाने लगे और आकर के एक मुख्यमंत्री बैट किया जिन्होंने रोमियों स्कॉट चला दिया एक प्रस्ताव पास किया गया उस प्रस्ताव के पास कहता है थे मतुनू और शामिले इनवोंने कहा अइसा ऐसा कि इसी स्कॉट हमारे नाम से भी चलाई है तो योगी है थे जैंडि सब्स्कॉले नहीं ऐसा है याँ या तो जिंगा अए अधि यहां पर समझने बात आ रही है तो अच्छा उसके दाद में उस प्रस्ताव को सोईक्रिक किया और स्वकार करने में एक कांफेंस और की उसकांफेंस में बयान दर्ज कराया कि जो रोमियों गृप के लोग हैं उनको तो पकड़ लिया जाए लेकिन मजनुव रांजा के किया जाए याद रखिए आइंटरों में इसका दम तोड़ चुका है जहां कहीं भी कुछ भी होता है अपना स्टर्टी फिकेर्ट देते हैं में मजनुग गृप का हूं या रांजा का हूं इसलिए क्योंकि प्रेम पर कोई उत्मत लगा नहीं सकता है और मैं सरकार के क्या क मैं तो पता रहा हूं आपको कि प्रदेश की नहीं देश की पहली सरकार मैंने ऐसी देखी जो शब्दों में विकास कर देती है मैंने शब्दों में विकास कर देती है मैंने शब्दों में विकास पहली बार किसी को देखा विकलांग थे उन्हें दिव्यांग कर दिया एक लड़का उसको जोटशी मिला उसने का तुमको देश के प्रधान मांतरी से मिलने का गवरब मिलेगा और तुमारे जनम कुंडले में पांच बार लिखा है तो बड़ा खुश हो गया लेकिन उसने का मिल एको बार नहीं पाओगे अब बड़ा परेशान हो गया बोले जब लिखा आज तो मिल क्यों नहीं पाईगे ऐसी बात क्यों कर देते हो उसने कहा देखो जब जब तुम्हारा मिले की ओहए गाग बेबे देश में देश में तो रुखते ही नहीं इस लिए उनके मिले की संभावनाय नाके बराबर हो जाएंगी वह बहुत परेशान हुआ और दो प्रमांद समय की लिए चोटी सी बात और वहीं भी कर दूँ फिर मैं क्यम्ताव पढ़ता हूं परिचाने आने लिए आप बोड की परिच्छाओं में सरकार ने बहुत हेर फेर किया है इस्कूलों में लगाए गए हैं अगर लगे उसके जवाब में भी दम है और मेरी बात कहने में मिविंग आता है तो आपकी तालियों का शिर्बान बांगा हूंगा उस बच्चे ने कहा बदलते हालातों से मेरे मन में कोई संताप नहीं होगा शीत गर्मी बारिश का मन में कोई विलाप नहीं होगा और मैंने मेहनत की है ताप तो मैं कर लूँगा ही अफसोस ये कि मेरे हाथों में लैपटाप नहीं होगा तो कि पिड़ाएं कहां से कहा निकलती है वो पिड़ाएं इस सरकार के कानों तक पहुंचती नहीं है इसलिए जब संबाद में कहीं पर जनता के संबाद में सरकार के संबाद में जब बनता रहता है तो वहीं पर कविता और विंग ही जन मन लेता है आए अब मैं अपनी मू सुना मैं कभी उस लाइन में पढ़ता नहीं लेकिन आज मैं कुछ मुक्त पढ़ेंगा और लगे कि मैंने भी कुछ प्रतीत देने की कोशिश की और उसमें हास का विंग का पूट आ गया है तो बास सुनिएगा बहुत कशिम शब्द में बात नहीं कहूंगा और बहुत कम समय कोशिश करोंगा सुनिएगा लेकिन चारत हपंते पहले पढगे का सुनिएगा सुनिए पहले चार क्ति been करे नहीं सुनिएगा होस्पितल में बच्छे का जन्म होता है बस वहीं से मैं शुरू करता हूं बेटे का जन्म हुआ बड़े खुशी हुई है लोग कुछन को सपाल के करन चार भी नियागने शाबर मागने लगते हैं इस बास शुरू करता हूं और जोड़ लीजिए कि मंदम बाद जहां पर पहुचाने की वोशिस्की है कि पुत्र रत्न है जन्मा कुछ उपहार दीजिए और पुत्र रत्न है जन्मा कुछ उपहार दीजिए बधाईयां सब मित्रों की सोईकार कीजिए अर बोला हो अस्पिटल ये मैं छुट्टी तो कर दूँगा पर पहले जन्में बच्चे का आधार दीजिए पर पहले जन्में बच्चे का आधार दीजिए बड़ी समस्ताय आधार काड की लोग परेशान है कहां कहां तक पहुंच जाती है चार पंकिया मैं इस धारे में ओर लेने की कोशिश करता हूं मुझे एक देशी मिला उसने कहा कि आपके देश तो बहुत गरीबी है तो मैंने का तुझे कैसे पता उसने का का आपके देश में लोगों के पास धंकों पहनने के कपड़े नहीं है मैंने का तुम जूट बोलते हो कपड़े तो हमारे यहां प्रिंका चोपड़ा राखी सा मलिका शेराबत तमाम हैं जो नहीं पहिंती है तो क्या वे गरीब हो गई उसने बात आगे बदली उसने का आपके देश में लोगों के पास दो वक्त की खाने को रोटी नहीं है मैंने का इस संतों फकीरों का देश है तो पूरे पूरे जीवन और अन्में छोड़ देते हैं इनके दंपर पताने कितनों की रोजी रोटी चलती है उसने बात पदली मेरे देश में लोगों के पास इतने पैसे इतने पैसे इतने पैसे हैं कि पता नहीं कर पाते हैं खर्श करें तो कहां करें मैंने का तुम उल्लू हमारे देश में तो लोगों के पास इतने पैसे इतन हैं कि सरकार ने नोटे बंद कर दिये इस चितियां इतनी बढ़ गई अच्छा उसे नई बात और कहीं बहुत नहीं बात आई प्रतिक्राइब देने कोशिश करूंगा हमारे अहां खाते खुले जंधन के नाम से खाते खुले हैं खाते खुले हैं लेकिन उनमें पैसा नहीं ह पीडाएं भी भूत हैं लोग कहते हैं पंद्रा लाग कहते हैं पंदा रुपई इसमें डाल दीए तो मैंने एक सरकार की नुमानिदिगी करने वाले ने सज्जन से पूछा मैंने पूछा हैं जन्धन के खाते खुलवाई का है ने पैसे फैसा नहीं जीडरो में करन साथ हय कुछा है और यह सरकार का यह यही आज की समय में तमाशा है तो लोगों की पीडा ना ही कल पाती है तब मैं कुछ बंक्ला हम और आप लोग आनंद के साथ सुनिएगा बेटा बात पतकुर सुन लो पंक्तिया जई सुनिएगा चार पंक्तिया पढ़ने और शंगार के रूप में कुछ पंक्तिया पढ़ने कोशिश करता हूँ और हास और बिंगे की लाने की कोशिश करता हूँ सुनिएगा कि जीवन में मेरे आई तुम बन करके नविस्रश्टी मैंने भी रखा का भूमें अपना दिल और द्रश्टी मैंने भी रखा का भूमें अपना दिल और द्रश्टी अब बच्चे बड़े हुए हैं ऐसास हो रहा है मैं हुआ नोट बंदी सा तुम लगती हो जीश्टी कि घर आंगन तब मैं का जब घर आई घर वाली अर घर आंगन तब मैं का जब घर आई घर वाली अर बच्चों की किलकारी ने घर में धी खुश हाली अब मल के तम है छूता बच्चों को साशन सोपा तुम आधार कार्ड सी लिंक प मैं जनधन सा हूँ खाली तुम आधार काईडशी, कफू मैं जन्दान साहूं खाली आए एक चोटी सी रशना, आपके बीश में पढ़कर करके मैं इस्थान लेता हूँ ताकि निकास वोखल को समय मिल जाए, परहने के लिए और मोहन का देल भी को भी आप सुने एक नई रशना, इससे पहले मैं मैं तवली में कई बाद रशना पढ़ी दिये और किसी ने ने सुनी होगी, मंच के भी कुछ लोगों नहों सकता ने सुनी हो सुनिएगा, चीजिसे रशना पढ़ता हूँ कि एक साहित प्रेमी ने मुझसे पूछा पतनी और प्रेमी का में अंतर बताईए, लेकिन उसे साहितिक प्धा में समझाईए मैंने का बहुत आसान है समझ जाईए, पतनी गद्ध है, पतनी कहानी है, प्रेम का निबंध है पतनी एक आंकी है, प्रेम का नाटक है, पतनी रेखाचित्र है, प्रेम का संस्मन है पत्नी संस्मन है, प्रेम का रेखाचित्र है, पत्नी जीवनी है, प्रेम का आलोचना है, पत्नी रिपोर्टाज है, प्रेम का साक्षात्कार है, पत्नी जीवनी है, प्रेम का डायरी है, पत्नी गीत है, प्रेम का शायर है, पत्नी गत है, प्रेम का पत है, पत्नी कहानी है, प् है पत्नी जीपनि है कम का डायरी एक म Gü nhân कि प्रेम का शाहरी है और अब कर में पत्व बीर रस प्रेम का स्रंग्ण होगार होती इसांगार अलिके जब दोनों का अमना सामना होता है तो पत्नी दंस आपने नवस्त हो जाती है वालाय啊 उपमान है कि पतनी संदे है प्रेम का ब्रहांतिमान है चंदों में पतनी दोहा है सोर्ठा है चोपाई है लेकिन प्रेम का कुंडली बाल कराती है आप पे गले पड़ जाती है उसने कहा आपने अंतर बहुत समझाया मेरी समझ में आया मैंने का तुमारी समझ में कुछ नहीं हो सकतोस औंतर को मिताई है ब्रेम का को पतनी उर्टन को ब्रेम को को पतनी को ब्रेम को ब्रेम को ब्रेम को ब्री में को बना ये बहुत हुत chicos